अब अगर आपको अपने वक्त की कदर का एहसास हुआ है कि आपके पास लिमिटेड अमाउंट ऑफ time है डेली बेसिस पे, ज़ाया करेंगे तो वक्त, वो पैसा बच के नहीं रहेगा, वो ज़ाया होगा, वो टोटली वेस्ट है। आपने अपने पूरे दिन को स्कैन किया, स्केजुअल अपना देखा कि क्या है, आपने स्कैन करने के बाद एनालाइज किया कि मेरे पास जितने भी 24 घंटे में से अब वक्त बचा उसमें कहीं मैं 7 घंटे के बजाय 8 घंटे या 10 घंटे सो के तो नहीं गुजार रहा। अगर मेरी ट्रैवलिंग ज़्यादा है और उस ट्रैवलिंग के time पे मैं फारिग बैठा हुआ हूँ तो मेरे पास वो time भी अगर 3 घंटे से ज़्यादा, फॉर एग्जांपल कोई आपका स्टूडेंट है या कोई आप में से ऐसा है जो ट्रैवलिंग ज़्यादा करता है, उसके दिन में सिर्फ एक तरफ जाने के डेढ़ दो घंटे लग जाते हैं, यूनिवर्सिटी फॉर एग्जांपल कोई जा रहा है, एक डेढ़ घंटे के लिए वो बस में बैठा हुआ है, तो वो सारा time आप वहां मैनेज करेंगे, वहां से आप निकालेंगे। ज़ाहिर है बस में बैठ के क्या कर रहे हैं, सिवाय अपने बराबर वाले से बातें करने के, वक्त ज़ाया करने के, कुछ कर तो नहीं रहे। उसको आप प्रोडक्टिव बना सकते हैं, वो आप पे डिपेंड करता है। तो पूरे दिन को स्कैन किया, ऐसा तो नहीं कि आपके पास 14 घंटे तो हैं लेकिन उसमें से आप 6 घंटे अपने मोबाइल को दे देते हैं, फिल्में ड्रामे देखने में गुजार देते हैं या वैसे ही खाली बैठे रहते हैं, अपने दिमाग में ओवर थिंकिंग करते रहते हैं। ये सब आप जो वक्त ज़ाया कर रहे हैं उसको एक जगह पहले बैठ के एनालाइज करें, लिखें। आपको लगेगा 2-3 दिन लगेंगे, एक हफ्ता लगेगा, लेकिन एक वक्त आएगा कि आपको समझ आ जाएगा। आप अपने पास एक चीज रिटर्न फॉर्म में लिख देंगे कि मेरे पास time गया कहाँ। फिर नेक्स्ट स्टेप आता है कि आप अपने स्पेसिफाई करेंगे अपने टारगेट्स को, अपने गोल्स को, कि आपने करना क्या है। अगर आप स्टूडेंट हैं तो आप जिस भी क्लास में पढ़ रहे हैं आपको उसमें कुछ सब्जेक्ट्स पढ़ने होते हैं, उन सब्जेक्ट में आपको क्या टॉपिक्स पढ़ने हैं आप स्पेसिफाई करें। एक सिंपल सी लाइन कह के आप ये नहीं कह सकते कि मैं ये चीज करना चाहता हूँ, मैं ये बनना चाहता हूँ। आप सिंपल एक लाइन में अपना पूरा फ्यूचर डिफाइन कर रहे हैं, अपना पूरा कैरियर बता रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल मुझे डॉक्टर बनना है या मुझे इंजीनियर बनना है, कोई भी प्रोफेशन जो आपको पसंद है आपको वो बनना है, आपकी एक लाइन में वो खत्म हो गया। अब उस एक लाइन में आपने अपने फ्यूचर को तो बता दिया, लेकिन कैसे करेंगे वो आपको नहीं पता। एक लाइन के अंदर कह देने से आपको वो चीज मिल नहीं जाती, आपको स्पेसिफाई होना पड़ता है। आप जिस तरीके से इमेजिन कर रहे हैं कि मुझे डॉक्टर बनना है, ये तो एक लाइन में बात खत्म हो गई। जिस तरीके से आपके सामने इस वक्त मोबाइल फोन्स हैं जिसमें आप कोई चीज देख रहे हैं, जितना विजिबल वो है, अगर उतना ही विजिबल आपको आपकी ड्रीम है, आपको आपके गोल्स स्पेसिफाइड हैं, तो तभी आप उसके लिए मेहनत करेंगे, उसके लिए आप काम करेंगे। अदरवाइज ये चीज जो आपके हाथ में मोबाइल फोन वगैरह हैं, इसमें जितनी विजिबिलिटी है उतनी विजिबिलिटी अगर आपके दिमाग में अपनी ड्रीम को लेके नहीं होगी, अपनी इमेजिनेशन उतनी स्ट्रांग नहीं होगी, तो आपको ये चीज जो आपके हाथ में इस वक्त आपके कंट्रोल कर रही है वो आप पे हावी हो जाएगी। फिर आप अपने आइडिया को, अपनी ड्रीम को उठा के डस्टबिन में डालेंगे और चिपक जाएंगे अपने मोबाइल फोन इन गैजेट्स के ऊपर।
ये चीज नहीं करनी है आपको। आपको अपने स्पेसिफाई करना है गोल्स को कि जितना भी आपके पास टारगेट है उसको आप एक जगह लिखें। फॉर एग्जाम्पल एक इंसान कहता है कि मुझे डॉक्टर बनना है। अब डॉक्टर बनने के लिए आपको पूरा आउटलाइन पता होनी चाहिए कि मैं अगर नाइन्थ में हूँ मुझे कितनी परसेंटेज चाहिए, मैट्रिक में आऊंगा यानी टेंथ क्लास में, फिर इलेवेंथ में, फिर ट्वेल्थ में कितनी परसेंटेज चाहिए, कौन सा अच्छा कॉलेज है, फिर उसके बाद यूनिवर्सिटी कौन सी है, टेस्ट कितने मार्क्स उसमें क्लियर, तो एक एक चीज स्पेसिफाई होनी चाहिए। अब अगर कोई कहता है स्टूडेंट कि मुझे नाइन्टी परसेंट लेनी है फॉर एग्जाम्पल, और हरकतें वो कर रहा है सिक्सटी परसेंट भी ना आए उसकी, तो वो कभी भी अपने time को प्रॉपर यूटिलाइज नहीं करेगा क्योंकि उसको गोल्स ही अपने डिफाइन नहीं है। सबसे पहला काम आपको ये करना होता है कि अपने गोल्स आइडेंटिफाई करने, डिफाइन करने कि अगर मुझे नाइन्टी परसेंट चाहिए, ठीक है, हर सब्जेक्ट में मुझे नाइन्टी परसेंट चाहिए, तब मेरे पास ओवरऑल नाइन्टी परसेंट आएगी। अब कुछ सब्जेक्ट्स होते हैं जिसमें हंड्रेड परसेंट भी आ सकते हैं, कुछ सब्जेक्ट होते हैं जिसमें एटी परसेंट आना भी बहुत मुश्किल होता है। तो वो सारे आइडेंटिफाई करने के बाद आप एक फाइनल ओवरऑल परसेंटेज अपनी निकालते हैं कि ठीक है, इस सब्जेक्ट में हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड ले सकता हूँ, इस सब्जेक्ट में मेरे नाइन्टी आ जाएंगे आउट ऑफ हंड्रेड, इस सब्जेक्ट में मेरे एटी आ जाएंगे आउट ऑफ हंड्रेड, तो ओवरऑल मिला के मेरे पास नाइन्टी परसेंट या एटी फाइव के अराउंड आ जाएगी। ये स्पेसिफाइड होता है। किसी को फॉर एग्जाम्पल अपने बीस हजार रुपए कमाने हैं एक दिन के अंदर, अब वो एक दिन में बीस हजार रुपए कमाने के लिए कुछ तो सोचेगा ना, ये थोड़ी कि मैं बोल दूं कि मुझे बीस हजार रुपए कमाने हैं एक दिन के अंदर, वो कुछ ना कुछ सोचेगा, आइडिया लगाएगा, अच्छा एक घंटे में मुझे कितने कमाने या दो घंटे में कितने कमाने, या मेरे पास एक ये प्रोडक्ट है जो दो सौ रुपए की है, मुझे कितनी प्रोडक्ट सेल करनी पड़ेगी कि मेरे पास बीस हजार रुपए आ जाएं। तो आपके जहन में फौरन आएगा कि दो सौ प्रोडक्ट्स या सौ प्रोडक्ट्स बेचूंगा, दो सौ रुपए की सौ प्रोडक्ट्स बेचूंगा तो मेरे पास बीस हजार रुपए आ जाएंगे। तो आपने आइडेंटिफाई किया पहले कि आपको कितना अमाउंट चाहिए और उसके बाद फिर स्पेसिफाई किया कि मैं अगर सौ प्रोडक्ट्स बेच दूं, दो सौ रुपए की एक है, तो मेरे पास बीस हजार रुपए आ जाएंगे। तो इस तरीके से आपने स्पेसिफाई किया अपने सारे गोल्स को।